Welcome to Hit TV Indian health. मैं हूं आपकी Chandni. Welcome to health tips. लौंग बेशक आकार में छोटा होता है, लेकिन लौंग के फायदे चमत्कारी है। सदियों से लौंग का उपयोग आयुर्वेदिक औषधियों में किया जाता रहा है। इसमें कई ऐसे जरूरी औषधि गुण हैं जो शरीर से जुड़ी कई परेशानियों को कम करने में मदद कर सकते हैं। यूं तो लोग इसका इस्तेमाल सर्दी खांसी से बचने के लिए करते हैं। पारंपरिक भारतीय व्यंजनों में व्यापक रूप से उपयोग किए जाने वाले मसालों में से एक है। ये iron, carbohydrate, calcium, phosphorus, potassium, sodium, manganese, vitamin A जैसे पोषक तत्वों से भरपूर होते हैं। लेकिन लौंग के फायदे कई ऐसे भी हैं जिनके बारे में शायद ज्यादा लोगों को पता नहीं। आइए जानते हैं इसके बारे में और इसके फायदे के बारे में। आमतौर पर लौंग का इस्तेमाल खाना पकाना, मीट करी और बिरयानी में किया जाता है। इसके अलावा इसे सामान्य तौर पर भी खाया जाता है, क्योंकि लौंग न सिर्फ व्यंजनों का स्वाद बढ़ाती है बल्कि सेहत का भी रक्षा करती है। इसे सब्जी में डालने से सब्जी का स्वाद तो बढ़ता ही है, यह हमारी सेहत के लिए भी बहुत अच्छा होता है। बल्कि इसके कई ऐसे फायदे भी हैं जो स्वस्थ के अलावा धार्मिक चीजों में काम आती है। लौंग के हिंदू धर्म में बहुत पवित्र माना जाता है। घरों में भोजन के स्वाद और पूजा के साथ साथ ज्योतिष उपायों में लौंग का प्यार कारगर माना जाता है। ज्योतिष शास्त्रों के अनुसार लौंग के उपाय करने से आपके रुके हुए कार्य भी बनने लगते हैं, क्योंकि इसे ऊर्जा का वाहक माना गया है। यदि आप अपनी किस्मत बदलना चाहते हैं और अपने सपनों को पूरा करने चाहते हैं तो आप लौंग से जुड़े हुए कुछ उपायों का आजमा सकते हैं। ये सब जानने के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। नंबर एक, घर से निकलते समय समय दो लौंग अपनी जेब में रखें और मुंह में रख ले। ऐसा करने से आप अपने हर काम में सफल होंगे और आपको लक्ष्मी तक्ष की प्राप्ति होगी। नंबर दो, शुक्रवार के दिन पांच लौंग और पांच छिलके लाल कपड़े में बांध ले और इस पोटली को किसी भी या खजाने में रख दे। ऐसा करने से आपको धन की प्राप्त होगी। नंबर तीन, हनुमान जी के सामने एक लौंग का जोड़ा रखे। मंगलवार के दिन सरसों के तेल का दीपक जलाए और हनुमान चालीसा का पाठ करें। जैसे 21 मंगलवार करने से जल्द ही आपको अपनी मेहनत का लायक परिणाम मिलेगा। नंबर चार, शनिवार के दिन लौंग का दान करना उत्तम होता है। अगर कई लोग ना ले जाए तो आप इन्हें शिवलिंग पर चढ़ा सकते हैं। ऐसे 41 दिन तक करें। नंबर पांच, यदि आप किसी को पैसा देते हैं, नहीं आता या भुगतान में देरी हो रही है, तो आपको अमावस्या या पूर्णिमा के रात कपूर में 11 या 21 लौंग जला देनी चाहिए। इसके बाद माँ लक्ष्मी का ध्यान करें। यह आप पर बकाया धन के साथ साथ आपको जो बकाया है उसे प्राप्त करने के साधना को भी स्पष्ट करता है। नंबर छह, तंत्र शास्त्र के अनुसार देवी लक्ष्मी की पूजा करते समय गुलाब के फूल में दो लौंग रखें। यदि आप इसे हर दिन नहीं कर सकते तो कम से कम शुक्रवार को तो करें। ऐसे करने से आपके घर में धन आने का रास्ता खुल जाता है। फिर मिलेंगे अगले हेल्थ टिप्स के साथ। धन्यवाद।